नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ टिक्की बर्मन और आप देखें न्यूजरूम लाइए तो चलिए हम अपने न्यूजरूम लाइफ की शिर्वायत करते सबसे पहले हम अपने एक्सपर्ट से जानेंगे कि कल अम्रित सर्में लड़ाई हुई थी जिसमें उन लोगों ने एक दूसरे को बोली मारी तो उसके जादा जान करेंगे हम रणिंग से बात करेंगे इस वारण ने बताना चांबा के अमरित सर्म शेहर से 13 किलोमेटर दूर बीसेफ केम पे बटालियन 145 खासा वहां इस समय रह रही थी और नाज्टे का वो समय था नाष्टे का वो वक्त था जब उस समय वहां पर फारिंग हुई सथेप्पा सथ इंडिया से एक बीसे नोजवान है जो वहां इस समय ड्यूटी कर रहे थे उन्होंने अपने चार साथी उपर वो चार साथी जो उनके साथ लेटे थे थे वो चा कि जो प्रते के रिया होती है उसके पीछे कहीं न कहीं कुछ बात चुपी होती कि आखिर वह गुष्टा एक दम तो नहीं पनाद गया कि वह आया और उन्होंने फारिंग शुरू कर दी उसके पीछे कुछ कर रहे हैं जादा मुझसे ड्यूटी ली जा रहे हैं मैं बहुत परेशान हूं डिप्रेशन का शिकार होता जा रहा हूं तो उन्होंने कहीं उसकी मजाग हो रही है जो सीनियर अदिकारी थे उन्होंने उसको नजर अंदाज किया तो जब इतनी सारी टेंशन सत्यपा के दिमा कि अधिया नचाओंगा वह शहीद हो गए चाहे बोडर पर बोली लगे चाहे कोई आंतरी कोई कारण रहे लेकिन सेना में जो भी जवान है वह शहीद कहलाता मेरे नजर में वह शहीद है अब मैं बात करूंगा सत्यपा कि क्या वह शहीद है या नहीं ये फैसला करेगा कि इस मामले की तहर तक पहुंचा जाए कि आफिर वह कौन सी परेशानिया थी वह कौन सा अग्रेशन था जिसकी वज़े से सत्यपा को ये कदम उठाना पड़ा अब सत्यपा की मोत पर ये खुलासा अभी सामने आया है कि किसी ने मतलब पहले सुत्रों के अरुसार से जानक कि अपने दोस्तों पर बोलियां चला थी लेकिन अगरा जिन्दा होता तो इस बात से वह अफ्सोर जरूर कर रहा होता कि जो हुस्से में एकदम से फैसला लिया वह फैसला कही नहीं गलस था इसकी मैं निंदा अलोजना तो जो अभी बजह आई ये कि उन्होंने ये कदम कि कि इसलियो भधाया तो क्या हो कर्कम है कि इसी वजह के वजह से उन्होंने इन चारोसाथे को बाठ सजय से अपने गर पर हो रही थी जो बात उसकी नहीं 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 को अभी नहीं जा जा रही आई ह। इसके लावा जो उसके मीचे जो दोस्ते जो रूमेंट्स ते वहां से भी बात कहीं नहीं है तो डिप्रेशन का शिकारत और बज़े यही थी कि उसके ज्यादा ड्यूटी ली जा रहे थी इसके लाव और कोई बज़े नहीं तो रही नहीं अपने चार साथें से जान नहीं पड़ी चलिए थी के लाइफ को आगे बढ़ा देवां रिटू श्री से बात करेंगे जो हमको बताएंगे कल राजस्तान में सबसे बढ़ा नहीं वसंद्रा राजे की जन्म देने ग़ी तो उससे मिले जूड़ी कुछ ख़ब विनली प्सकोन सैंटली जेकर वस्मânद्राराजीशा से त mớiने हुआ से करने परने और वुस्टा यह बक करने केशचे बप आतल समया之ा वाहां पर वही प्रेज़ी के सब्सक्राइब करेगी तो जिसके अंदर फुट जो BJP संगठन है उसके अंदर काफी जोरो से तैयार्य कर ना है, इस चीछ-के अंदर ही कुछ जो दो लेता है, उनका इक ओड्यो वाईरल हुआ है, जिसके अंदर हो मना कर रहे है, कि यह BJP का काम नहीं है, मतलब BJP का काम नहीं है, और यह जनम दिन क इसमें यह राजनी तिक से जोड़ी या पर हमारे बिदय लिटेन के बूसे जोड़ी कामने हैं यह तो इसे थोड़ा कया है ना बेसंद्रा जोखे में है उसे थोड़ी से दिरार वगेरा चल रही है बुन्दी विदानसभा की भाजपजी लग्यक्ष छीतर लागराना और दूसरे है बुन्दी भाजपजी विदायक अशोद दोगराजी जिनका ऑडियो वाइरल हुआ है जिसमें ही कहते हुए नजर आ रहे हैं तो इसमें हम शामिल लही होंगे साथ ही वो और लोगों को भी जो बीजेपी दल है उसके अंदर कुछ लोगों को भी मना करें किसमें तुम्ही शामिल लही होना चाहिए क्योंकि ये पार्टी का काम नहीं है ये उनका जनमदीन का काम है वो अपने देरशन की शुड़ात करी इनका नीजी काम है लेक इस तरह करके उन्होंने वो चीज ब बूरी है तो इस वज़े से आ रहे हैं कि ये बीजेपी भी अलग बुती नजल आ रही है तो ये चीज़े उट रही है अप सामने है तो लितुश्री ना आपको बताया है कि कर वसंद्र राजेपी जनम दिन है उसके लिए बहुत सारी बाते आई है बीजेपी नेताओं ने बहुत सारी बाते रखी है अपने मन की कि ये राजनीती से जुड़ी नहीं है ये उनका परस्नल काम में निजी का रहे है जो हो अपने आप हिस करना चाहेंगे जी तो हम अपने एक्सपर्ट के तरफ चलते हैं जो हमको बताएंगे कि सोशल मेडिया से जुड़ी क्या हमारे पॉजिव पॉइंट है और क्या हमारे नेगिटिव पॉइंट है इससे बच्चों को कितना नुखसान होता है और कितना प्रभाव हमारे बाता औरन को बढ़ता है तो जे कासिन बताईए बिल्कुल आपने सही कहा कि सोशल मेडिया के जो इफेक्ट बच्चों के उपर मन की पढ़े हैं मस्कत पढ़े हैं उसके बारे आपको तफसिल से बताएंगे हर सिक्चे के दो पहलों दो रूफ होते इसी तरीके से सोशल मेडिया के भी दो पहलों है पॉजिटिव और एक नेगिटिव है अब डिपेंड करता है इंसान के उफर के वो उसको किस तरीके से जो ह अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे जब सोशल मेडिया नहीं था तो तब लोग क्या करते थे कि जमा होकर एक जिगा बैठते थे दोस्तों को मिलते थे आपनी फैमिली के साथ वक्त बुलाने का जो है वक्त मिलता था कहें किसी पिपल की चाहों में पेड़ की चाहों में बैठ कर सब लोग बाते करते थे लेकर आज सोशल मेडिया पीवज़ा से दुसरे को जो है वो दोस्त वो रिष्टेदार वो मांबाप और वो जो उनके बेटे आज वो उनका कारें यह है कि सोशल मेडिया आज हम अपने मुबाइल लेकर इलग इलग बैठ जाते हैं अपने माब आपको टाइम नहीं दे पाते हैं, आपने दोस्तों को टाइम नहीं दे पाते हैं, तो पहला तो यह इसका पिल्खुली जो मंत्री एफेक्ट पड़ा, अब अगर हम इसको एजुकेशन से रिलेट करें, तो एजुकेशन में इसका बहुत बड़ा रोल है सोसल मेडिया का गुगल के उपर जो है, बहुत है अचारे आपको सब मिल जाएंगी, आप आराम से पीडियाक्ट डूलोड करके भी पड़ सकते हैं, लेकन यहां पर भी एक बहुत बड़ा मसला यह कि इसको गलत अगर इस्तमाल किया जाएगा, तो इंसान बहुत ही मितलग नुकसान इसका भी पाएगा ओजिसको गलत सतमाल करेंगा, चोटे बच्चों के उधर हम बात करें, तो छोटे बच्चे जो है, क्या हुता है कि मभाब के पास भी इतना टायम लीन है, को ऊप बच्चों को टायम मै बे तो टो उरन जो है, जब ही बच्चा रोता तो उसको अपनups बाल ये कुछ गाना लगा कि कुछ गया हो तो आप ऐसा हो गया है बच्चों के उपर के वो उनको एडिक्षन हो गिए उस फून की जब भी वो बच्चे रहो तो महीं प्रीव पाफ के मीडिया को पॉसिटिवए में इस्तमार किया है ज़ाए बच्चों से घलत चीजे आज से फीडि जानत वीडियों न देखें, ज्यादा से ज्यादा वो चीजे देखें जो आपको आने वाले वक्त में काम आए, आपनी अजुकेशन के रिलेटेड़ ही चीजें जो आशार्श की जाए, उनको देखा जाए, तो शायद जो मौश्रा भी एच्छा बन सकता है, और आने वाले स साइटी और आपकोंदेश कहा है, और इसके बात यह हैं, तो अगर ऐता है कि अगर आच्छा पहरां का सो अभाए जो झोडों को फ़ायद के लिखाना चाहिए, यह उनको यह घुडिगा पयंदायाए, तो तो हमको कास governance ने बताई Communication बताईए बिल्कुल विए बताना चाहूँगा कि रायसन विदान सभा में अब बजड सत्र चल लाया और उसका शुन्यकार चल दा है जैसा कि बीजेपी और कॉंग्रेस में बीजेपी हमेशा कोई ना को एक मुल्ता डूंती है आज दो बड़ी मुल्ते ते जिन पर चर्चा हुई रेक मुल्ता वेसा था जिसमें बीजेपी के नुमाइंदों ने वहां से वोकाउट कर दिया मैं दोनों आपको तक्सील से बताना चाहूँगा एक एक करके पहला तुम आपको बताना चाहूँगा कि जो है वेजेपी के नेता परतिपक शेख उलाब चन कटालिया ने सदन से वोकाउट किया ये कहते हुए उन्होंने शाले मुहमद अलप संग्यत मामलार मंद्रे पार को बनवाने के लिए उन्होंने क्लेक्टर को चिप्टी लिके और कहा कि ओबीजी से अधार पर अलब संग्यक सर्टिपिकेट बनाया जाए तो गुलाब चन कटारी ने कहा है कि इस तरह की बंदीश्य से बनाने में नहीं करनी चाहिए गलत है इससे कही ना कहीं जो पिछड बनाती है उसके बाद अलब संकिर सेटिफिकेट बनाएगी तो एसा उन्होंने तरक दिया है जो कि बिल्कुली लोजिकली सही नहीं था और उस पर गुलाब चन कटारी इस बात पर अलब संकिर मामला शाला मुम्मद ने कहा कि यह बिल्कुल सरसर गलत है उन्होंने कारे मैं इसमें सदन से लोग आउट हो गया और एक मुद्धा जो है परसादिलान मेरा जो माले नवीन जो नए स्वास्ति मंत्री बने है रहस्तान के उन्होंने एक मुद्धा उठाया डोक्टर्स की डेप्यूटेशन खतम करने को यह मामला था उन्होंने यह आरोप लगाया है कि जो रहसान की बहारी एडिये जहां पर सुर्विधाय जहां पर डोक्टर्स की ज्याद आवशक्ता है और जहां पर डोक्टर्स नहीं है वहां तो होता है कि डोक्टर्स की ब्यूपी तो लग जाती है लेकні डोक्टर पूर्ष के अंदर मालो えक बड़ा मुद्दा है इस मुद्दे पर वीजेपी ने भी वह उनकी वाहभवाई की और कहा गर आप इस चीज कर लेते हो तो इसके लिए में आपको बजाए जाता हूँ, यह बहुत अच्छा कान है, कुछ डोक्टर मानते ही नहीं, मतलब उनका जोइनिंग कोई आउट एरिये में आ गए, तो वह जोइन नहीं करते हैं, उसके बजाए वो ऐसी जगा पर जोइन करना ज़्यादा पसंद करते हैं, ज इसलिए आउट एरिये में अपनी सर्विस नहीं लगवाते हैं, और जेपूर और जो बड़े बड़े जिले हैं, वहाँ पर अपनी प्रेक्टिस अपना जो लगवाते हैं, तक उनको प्राइबेट तरीके से उनको पैसा मिल सके, तो परसादी लाल मेना ने ये मुद्दा इसलिए बड़े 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 इसको मुद्दा बना रही है, मैंने एक ते परक्रिया के तहट अलब संज्यक सर्टिफिकेट बनाने को कहा था, तो जावेजी ने बताया हमको ऐसे विदान सवा सत्र के बुद्दों पर उन्होंने हमको पूरी जानकारी दी है, तो आसे कई मुद्दों के साथ हम कल दुबारा आपके साथ मिलेंगे तो तब तक के लिए आप बने रहें न्यूजरूम लाइप के साथ, क्रेंजरूम लाइप करेंजरूम लाइप कि अजलों फिए फ्रॉणी याय करेंजरूम लाइप झाल